फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Food Tech में। फ्रेंड्स, जैसे कि मैं प्रोडक्ट Review दिखाता रहता हूं और Ghee के Review दिखाता रहता हूं, उसी श्रृंखला में आज जो है मैं प्रोडक्ट Review दिखा रहा हूं। फ्रेंड्स, मैं अपना इंट्रोडक्शन आपको पहले दे चुका हूं कि मेरा नाम Surendra Singhal है। मैंने मास्टर केमिस्ट्री में किया है और ग्रेजुएशन लॉ में किया है और मैंने मल्टीनेशनल कंपनी का मेरे पास 35 इयर्स का डेयरी फूड बेवरेज का एक्सपीरियंस है और मैं फूड सेफ्टी टीम लीडर भी रहा हूं। दोस्तों, मैंने इस एक्सपीरियंस के दौरान जो है 25 इयर्स जो है Ghee की ग्रेडिंग की है, Ghee की एनालिसिस की है और सर्टिफाइड गवर्नमेंट का केमिस्ट भी रहा हूँ। दोस्तों, उस व्याप पर जो मैं जानता हूँ आपको बता रहा हूँ। दोस्तों, मार्केट में क्या है कि हम Ghee जो है, Ghee एक ऐसा आइटम है कि बहुत इसेंशियल कमोडिटी है। हर घर में जरूरत होती है कि Ghee को इसका इस्तेमाल कुकिंग में और कई तरह से खाया जाता है Ghee, और Ghee हमको खाना भी चाहिए। तो दोस्तों जो है मार्केट में बहुत ब्रांड्स मौजूद हैं। अमूल है, एवरीडे है, अनिक है, पतंजलि है, जो कुछ कुछ काओ Ghee है, कुछ मदर डेयरी है, Ghee के बहुत ब्रांड मौजूद हैं। पारस है। तो आज मैंने लिया है पारस Ghee के बारे में बता रहा हूं आपको। आज मैं पारस Ghee का Review दिखाऊंगा आपको और उसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों, पारस Ghee क्या है, ये डेयरीज होती हैं, इनको क्या है कि FSSAI का लाइसेंस देना तो बहुत जरूरी है। FSSAI तो हर फूड प्रोडक्ट पर जरूरी है ही, वो लाइसेंस इनके पास होता ही है। दूसरा ये है कि कुछ अच्छी डेयरी जो है एगमार्क सर्टिफाइड भी आती हैं और वो एगमार्क के नॉर्म्स को फॉलो करती हैं। FSSAI की नॉर्म थोड़ा सा कम स्ट्रिक्ट है, एगमार्क थोड़ा स्ट्रिक्ट है। तो दोस्तों बताना चाह रहा हूँ उसमें क्या है कि हमको कुछ नॉर्म्स पूरे करने पड़ते हैं, कुछ फिजिकल पैरामीटर हैं, कुछ केमिकल पैरामीटर हैं। माइक्रोबायोलॉजी ओकेजनल है, कंपलसरी नहीं है। फिजिकल में क्या है, हम अपीयरेंस देख लेते हैं, स्कोर देख लेते हैं, उसका एरोमा है, टेक्सचर है। और केमिकल में क्या देखते हैं, बीटी टेस्ट देखते हैं उसका, आरएम वैल्यू देखते हैं, पॉलिन्स वैल्यू देखते हैं और पीए टेस्ट देखते हैं। उन बेसिस पे हम लोग Ghee की ग्रेडिंग कर देते हैं और Ghee देख लेते हैं हमारा Ghee एगमार्क का कौन सा ग्रेड है। तो दोस्तों, एगमार्क Ghee खरीदना अच्छा है। अब मेरा ये Paras Desi Ghee का Review देखें।
फ्रेंड्स, मैंने ये ख़रीदा है एक लीटर का कार्टन जो Paras Desi Ghee का है, जिसका टी बी एल है, जो आपको दिखाई दे रहा है Paras Desi Ghee. उन्होंने नीचे दिखाया कि सिक्सटी ईयर से ये बना रहे हैं घी को, और ये खुशबूदार दानेदार है, और इसमें सी सी आई ए है, एल ए है, और क्या है, ये ब्यूटारिक एसिड है। दोस्तों ये तो घी का कंटेंट ही है, क्योंकि ये ब्यूटारिक एसिड और कोगुलेटेड कंजुगेटिव जो लिनोलिक एसिड है वो घी में होते ही हैं, ये मिल्क फैट में होते ही हैं। और इन्होंने दिखाया देसी घी, तो देसी एक्चुअली जो एफ एस एस आई में और उसमें कहीं ऐसा वो नहीं है। और इनका ये बार लोग है, न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन है जो इन्हें एफ एस आई के साथ देनी है। और इसमें मिल्क सॉलिड और मिल्क फैट इसका इंग्रेडिएंट है खाली, तो ऐसा नहीं कि इसमें कोई इन्होंने कोई वैल्यू एडिशन किया हो, खाली फैट है। और ये हो सकता है कि इन्होंने अपनी क्वालिटी पैरामीटर अच्छे चेक किए हों, इसमें मॉइस्चर कंटेंट जो है बहुत अच्छा रखा हो, और एफ एफ ए कंटेंट मतलब फ्री फैटी एसिड अच्छे रखे हों। ये कस्टमर का कंप्लेन नंबर है इनका, कहाँ का जो है ये इनका कंज्यूमर फीडबैक नंबर है, जो जहाँ अपनी कंज्यूमर फीडबैक दे सकते हैं। अगर घी में कोई प्रॉब्लम है तो इनको कंप्लेंट कर सकते हैं आप। और ये दूसरा इनका डायरेक्शन फॉर यूज़ दिया है, स्टोरेज दिया हुआ है, डायरेक्शन फॉर स्टोरेज। नॉर्मल घी का जो स्टोरेज उन्होंने less than thirty degree centigrade दिया है। बाकी इन्होंने दिया ये फार्मर से बना घी है, नेट वेट इसका नाइन हंड्रेड ग्राम है, और ये एफ एस आई नंबर है। और एगमार्क लोगो, ये एगमार्क लोगो मतलब ये डबल सर्टिफाइड है, घी जो है एगमार्क से पास है ये। यहाँ इन्होंने इसकी कोडिंग दिखाई है, जिसमें इन्होंने दिया है पैक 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 कब हुआ है, यूज़ कब हो रहा है, ये बैच नंबर क्या है और ये क्या है। और ये इन्होंने एगमार्क का सीरियल नंबर जो अलॉट होता है वो दिया हुआ है। ये देसी घी क्लेम कर रहे हैं। देसी घी तो दोस्तों जो है बिनौना मेथड से बनता है। कॉमर्शियल तो मुझे लगता नहीं कि देसी घी जो जिसे देसी घी कहते हैं वो है, ये घी है, ये घी की डेफिनेशन में आता है। मैं पैक को काटता हूँ, कार्टन थोड़ा सा मुझे हल्का लग रहा है, कार्टन थोड़ा सा मुझे हल्का लग रहा है, मगर ये इंटैक्ट है। और अंदर लाइनर भी जो है पारस प्रिंटेड है सब में और अच्छी तरह इंटैक्ट है। कोई टेम्पर प्रूफ है, इसकी कोई टेम्परिंग नहीं की गई। मैं इसे काट कर घी को देखता हूँ और घी कैसा बनता है निकलता है देखता हूँ। दोस्तों घी की क्वालिटी पे डिपेंड करता है घी हमारा कैसा है, क्योंकि कॉमर्शियल घी में जो है आजकल प्योर कहना तो बहुत मुश्किल है।
ये हम कह सकते हैं कि ये स्टैंडर्ड घी है और जो अच्छे से अच्छा घी बनाया जा सकता है वो बनाया होगा शायद। उन्होंने कितने पैरामीटर टेस्ट किए उन्होंने। देखो ये मुझे फाइन ग्रेन्स मिले हैं इसमें, बहुत दानेदार तो नहीं निकला, मगर हो सकता है स्टोरेज कंडीशन की वजह से ये फाइन ग्रेन तो पेल येलो घी है, सेमी सॉलिड है। और बाकी ये मैं दिखाता हूँ आपको क्या लगता है ये। इसको मैं रब करके इसकी एरोमा टेस्ट करता हूँ। एरोमा मैं रब कर रहा हूँ घी को। एरोमा जो है प्लीजेंट है, हैप्पी एरोमा है, काफ़ी अच्छी एरोमा है। और इस एरोमा को जो है और मैं चारों तरफ रगड़ के देखता हूँ कि लॉन्ग लास्टिंग है कि नहीं। दोस्तों लॉन्ग लास्टिंग होगी तो घी जो है शुद्ध है, इसमें कोई और अदर फैट की मिलावट नहीं है। घी मुझे अच्छा लगा ये। और इसका मैं एक टेस्ट और दिखाता हूँ आपको, पाम टेस्ट। अगर घी, अगर इसमें क्या है, घी की क्या क्वालिटी है, घी की क्वालिटी ये है, अगर पाम पर रख लिया जाए तो ये जो है बॉडी टेम्परेचर पर मेल्ट हो जाता है। वो देखता हूँ कि ये कितना सही निकलता है। पाम टेस्ट पर भी ये मेल्ट होना शुरू हो गया है और पाम टेस्ट को भी मुझे लगता है ये क्वालिफाई कर रहा है। इसका मतलब जो है घी जो है एफ एस एस आई और एगमार्क स्टैंडर्ड को पूरी तरह फॉलो सही कर रहा है और ये घी अच्छा है, खाने योग्य है। आप इसका घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये मिक्स मिल्क लगता है मुझे, क्योंकि इसमें पेल येलो कलर आ रहा है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो कृपया लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, आपने मेरे Paras Desi Ghee का Review देख लिया और मैंने आपको बता दिया घी जो है मार्केट में बहुत ब्रांड मौजूद हैं। हमको Review देखकर ही घी को देखना चाहिए। और घी का जो है हमें सबसे पहले उसकी आउटर पैकिंग और जो वो क्लेम कर रहे हैं यूज बिफोर, और उसके अंदर घी कैसा है, उसका टेक्सचर तो घी को, को देखकर ही घी को सेलेक्ट कर सकते हैं कौन सा घी खाने योग्य है। और मैंने इस घी का Review आपको दिखा रहा हूँ। Paras Desi Ghee जो है मुझको अच्छा लगा और ये एगमार्क सर्टिफाइड है और खाने योग्य है। Thank you, good luck, see you again.